नमस्कार, ज्योतिष जिज्ञासा कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, मैं हूं आपका आचार्य मयंक शर्मा। ज्योतिष जिज्ञासा कार्यक्रम के अंतर्गत हम आपकी समस्याओं का समाधान करते हैं, आपको आपका साप्ताहिक Rashifal भी बताते हैं और साथ साथ ग्रह नक्षत्रों की चाल आपकी राशियों पर क्या असर डाल रही है ये भी आपको बताते हैं। अगर आपकी भी ज्योतिष संबंधी कोई समस्या है तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिए, हम उस समस्या का पूरा पूरा समाधान करने का प्रयास करेंगे अपने शो के जरिए। तो दर्शकों, आजकल हम चर्चा कर रहे हैं किस दिन जन्मे लोगों का स्वभाव कैसा होता है, यानी कि वार के अनुसार। तो अभी तक हमने शनिवार तक चर्चा करी थी, आज चर्चा करेंगे रविवार के दिन जन्मे लोगों का स्वभाव कैसा होता है, उनका व्यवहार कैसा होता है और कौन से दिन और कौन से वर्ष उसके लिए लाभकारी रहते हैं। तो दर्शकों, जो लोग रविवार के दिन पैदा होते हैं ऐसे लोग बहुत ही स्वाभिमानी होते हैं, बहुत ईमानदार ऐसे लोग होते हैं और अपने कार्य को बड़ी निष्ठा से करना पसंद करते हैं। और ये अपने मन की ज़रा सुनते हैं, यानी कि सबकी सुन जरूर लेते हैं लेकिन करते हैं अपने मन के हिसाब से ही हैं। और ये थोड़ा सा डोमिनेट नेचर के होते हैं, कभी किसी के आगे झुकते नहीं हैं। इनके अंदर क्रोध की अधिकता भी कभी-कभी देखी गई है जो कि इनके कार्यों में नुकसान पहुंचाती है। और इनको कभी-कभी बहुत ज़्यादा अभिमान हो जाता है अपने, क्योंकि बहुत टैलेंटेड होते हैं, बहुत प्रतिभाशाली हैं, हमेशा ही कामयाब होते देखे गए हैं। तो अभिमान से इनको बचना चाहिए, अन्यथा इनको परेशानी हो सकती है। इनके करियर में बड़ा उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ेगा अगर आपको, अगर आप ईगो का सहारा लेते हैं। इस चीज़ को आपको निकालिए, क्योंकि इस दुनिया में एक से बढ़कर एक टैलेंटेड व्यक्ति है। और ये ऐसे व्यक्ति किसी के अधीन भी काम करना पसंद नहीं करते, यानी कि ये खुद का फैसला करते हैं और खुद का ही काम करना इनको पसंद है। ऐसे व्यक्ति दयालु होते हैं, स्कॉलर होते हैं, तेजस्वी होते हैं, काफ़ी विश्वास इनके अंदर भरा होता है। अगर कोई भी जिम्मेदारी इनको सौंपी जाए तो इनको ये लगता है कि ये काम हम इजीली कर लेंगे। ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छे प्रशासक भी होते हैं, यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन में देखा गया है कि ये लोग बहुत अच्छा संचालन करते हैं और बहुत कामयाब भी होते हैं। ऐसे व्यक्ति बहुत ही सुंदर होते हैं, बहुत स्मार्ट होते हैं, जीवन अच्छा जीवन जीना पसंद करते हैं, सिस्टमेटिकली जीना पसंद करते हैं, सौंदर्य प्रेमी भी होते हैं और कला प्रेमी भी होते हैं और बहुत खर्चीले भी होते हैं। ऐसे व्यक्ति सुख साधन पर, भोग विलासिता पर बहुत ज़्यादा खर्च करना पसंद करते हैं। इस चीज़ से इनको थोड़ा सा बचना चाहिए, अन्यथा इनकी आर्थिक स्थिति में जो है थोड़ी सी डामाडोल हो जाती है। तो अब बताते हैं आपके लिए कौन सा प्रोफेशन जो बेस्ट है जिसमें आपको ट्राई करनी चाहिए। देखिए, आपके लिए अगर आप पॉलिटिक्स में जाना चाहते हैं, समाज सेवा करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है। अगर आप ऊर्जावान से संबंधित काम से करना चाहते हैं, क्योंकि ऊर्जा बहुत है आपके अंदर, तो वो कामयाबी आपको मिलेगी। जैसे I S, I P S, police, army, air force में अगर आप ट्राई करते हैं तो ऐसे व्यक्ति को जल्दी कामयाबी मिलती है। ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छे डॉक्टर भी बन जाते हैं। जैसे हमने आपको बताया कि अच्छे प्रशासक होते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन में बड़ी कामयाबी हासिल करते हैं। रेलवे विभाग में ऐसे व्यक्ति जा सकते हैं।
मेडिकल लाइन में भी आपको कामयाबी मिलती हुई नज़र आती है। और अगर आप अपना जनरल स्टोर या क्लोथ्स का काम करेंगे तो भी आपको बहुत ज़्यादा सफलता मिलती है। और कृषि से संबंधित, खासकर अनाज से संबंधित कोई काम करेंगे आप या इनका कोई भी इस तरह का बिजनेस करेंगे तो आपको विशेष सफलता मिलती है। अब बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की। देखिए, आपका स्वास्थ्य जनरली ठीक रहता है, कोई परेशानी नहीं होती, लेकिन कभी-कभी आपको हृदय संबंधी रोग ओल्ड एज में होने की आशंका रहती है या हाई बीपी की शिकायत आपको 30 वर्ष के बाद होने लगती है। तो थोड़ा सा अगर आप खान पान पे कंट्रोल नहीं करेंगे तो ये समस्या आगे बढ़ सकती है। आपको अपने खान पान पर कंट्रोल करना चाहिए, अन्यथा परेशानियां आपको आती है। और जिन व्यक्ति कुंडली में सूर्य अगर अशुभ होकर बैठे हैं, सूर्य अगर नीच के होकर बैठे हैं या सूर्य पाप प्रभाव में है, तो कहीं ना कहीं उनको हड्डी संबंधी रोग भी या जल्दी जल्दी चोट लगना, फ्रैक्चर होना, इस तरह की आशंका बनी रहती है। तो आपको अपनी सेहत का विशेष तौर पर ख्याल रखना चाहिए। और जब भी आप गाड़ी से अगर आप या बाइक से जाते हैं या सड़क क्रॉस करते हैं तो बहुत सोच समझ के आपको क्रॉस करना चाहिए, क्योंकि आपके साथ कभी ना कभी, कभी भी अचानक से कोई छोटी मोटी दुर्घटना होने की आशंका बनी रहती है। तो आपको इस चीज़ का विशेष तौर पर ख्याल रखना चाहिए। अब बात करते हैं आपके वैवाहिक जीवन की, यानी कि मैरिड लाइफ आपकी बहुत अच्छी रहती है, जीवन साथी के साथ बहुत अच्छा आपका तालमेल रहता है, आप परिवार में उनका सहयोग भी करते हैं, घर परिवार में भी अच्छा सहयोग देते हैं और दफ्तर में भी अच्छा सहयोग देते हैं। लेकिन कभी-कभी आपके क्रोध की अधिकता या ईगो क्लैश की वजह से आपको वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा तनावपूर्ण स्थितियों का और चुनौतियों का भी सामना करना पड़ता है जीवन साथी की तरफ से। तो आप इस ईगो नाम की चीज़ को हटाइए तो देखिए आपका जीवन बहुत ही अच्छा रहेगा, आपका वैवाहिक जीवन भी बहुत अच्छा चलेगा। अब बात करते हैं आपके लिए कौन से दिन विशेष लाभकारी है। देखिए, रविवार को जन्मे लोगों के लिए सोमवार का दिन, मंगलवार का दिन और बृहस्पतिवार का दिन विशेष लाभकारी होता है। इस दिन अगर आप किसी भी काम की शुरुआत करते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है और आपको जल्दी तरक्की मिलती है। अब बात करते हैं आपके वर्ष की। देखिए, अगर वर्षों की बात करें तो 2020, 2024 और 2028 ये कुछ आने वाले कुछ वर्षों में से वर्ष हैं जो बड़े ही आपके लिए लाभकारी रहेंगे, मंगलकारी रहेंगे, परिवर्तनकारी आपके लिए रहेंगे। इन वर्षों में आप जो भी काम की शुरुआत करेंगे आपको बड़ी सफलता मिलेगी, यानी कि ये आपके करियर के टर्निंग पॉइंट वाले वर्ष हो सकते हैं। अगर आपको काफ़ी समय से तरक्की नहीं मिली तो इन वर्षों में आपको तरक्की भी मिलेगी या आप अपने काम की, नए काम की शुरुआत भी कर सकते हैं। तो आज हमने आपको बताया रविवार के दिन जन्मे लोगों के व्यवहार और स्वभाव के बारे में। अगर आपकी भी कोई ज्योतिष संबंधी समस्या है तो दर्शकों आप हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिए, हम उसका समाधान करने का पूरा प्रयास करेंगे। आपको हमारा शो कैसा लगा है हमें ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ज्योतिष जिज्ञासा कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। आज मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।